अच्छा मैंने यहां पर आपसे जो हटावाया है वो एक list view हटाया है और added text के अंदर मैंने hint दे दिया है और इसकी जो parent, center aligned parent जो था, वो line मैंने यहां से हटा दिया है ताकि यह left से ही start हो और जो button है उसके hide जो है रैप content कर दिया है, सही है? अच्छा, अब मुझे अगर button के उपर काम यह करना है, मैं यह कहरी हूँ कि मुझे बटन का यह shape नहीं रखना, मुझे इस button का shape चेंज करना है तो अब जब button का मैं shape चेंज करना चाहती हूँ तो इसके लिए मुझे क्या करना पड़ेगा है, एक XML की file बनानी है, मुझे कुछ से अपने पास XML की file बनानी है, ओल शेप बनाना है, ठीक है, तो मैं यह drawable के folder पर जाऊंगी, ठीक है, और इसके उपर right click करूँगी, और इसक बनानी ही रखनी है, drawable में ही रखनी है, ओकी करा, file का अब नाम है, ठीक है, तो मैंने यह लिख दिया, ओल शेप, ठीक है, dot XML, आपने extension इसका लगाना है, dot XML, ठीक है, यह करा मैंने, और इसको एंटर करा, मेरे पास अब यहाँ पे, ओल शेप, dot XML आ जाएगा, बात समझे में हाँ, new file लेनी है, नॉर्मली आपने यहाँ देखा हुआ कि यह इस तरीके से यहाँ पे आ रहा होता है, इधर भी तो यह बने वे ना, path और यह इस तरह की file यहाँ पे for ground, यह बने वे ना, ठीक है, तो आपका भी कुछ इसी तरह का का काम है, ठीक है, कि हमने shape, foot draw करना है, ब अब मेरी अगर examen file है, तो आपको पता है कि examen file के उपड़ च भी नहीं, अगर आप देखो तो normally हर examen file के उपडर यह लिखावा ज़रूरी होता है, पता है ना, यह ठीक है, यह आपका प्र डिफाइन करता है, कि आप examen file के उपडर वर्क करता है, यह लिखना आपका एग अब एक यह लिखो सही है ना? अच्छा दूसरी बात यहाँ पर यह है कि अब मुझे करना क्या है? ठीक है? मैं चहरी हूँ कि मुझे एक शेफ बनाना है क्या बनाना है? मुझे एक शेफ बनाना है अब शेफ के उपपर मुझे यहां नेम स्पेस देने पड़ेंगे ठीक है कि मुझे जो शेप बनाना है ठीक है अगर मैं इसको नेम स्पेस नहीं दूँगी कौन सा वाला ठीक है मैं इस वाले नेम स्पेस की बात करी हूँ अगर मैं यह नेम स्पेस नहीं दूँगी आप में मैं शेप गुपर साइज दे सकती हूँ ना में शेप के उपर कलर दे सकूँगी ठीक है तो मैंने यह अंसे Пр celos रिजे क्ला के यह लुपक का है इस को यहां से कॉपी कर रहा है कॉपी टार करने के बद सक्पर मेंने यहां पेश्युट कर घच क्रों यहां तक अच्छा ये वाला करो ना ये तर से किसी नी एक्टिविटी में से उठा लो अब यहां पर आ रहा होगा इंड्राइट अब इस नेम इस केश पेज लिखने के बाद आपको ये लिखावा नगर आ रहा है ठीक है? तो मैंने का इंड्राइट शेप मैंने कौन सा लेना है? ओवल लेना है बास समझ में आगई? ये लिखो अब मुझे यहां पर काम क्या करना है? मुझे इसके पर कलर देना है तो मैं यहां पर दूँगी एक सॉलिट का वो बनाऊंगी ठीक है? इस तरीके से ठीक है? और सॉलिट के इसमें जाने के पात मैं यहां दूँगी इन राइट कलर मुझे कलर क्या रखना है? कलर मेरे पास वही है उसका जो बैक्राउंड है टील कलर है मुझे वही रखना है क्योंकि मैं बटन के उपर काम कर रही हूँ बटन का जो अपना कोई कलर है सेम अभी कलर वही रखना है ठीक है? इसके बाद आप आसकते हो यहां पर इसके कॉर्णर्स बता सकते हो और इसका साइज बता सकते हो ठीक है? तो मैंने का मैं इसका साइज बता लिए कि मेरे बास जो भी size है वो basically मुझे इसमें रखना क्या है मतलब इसकी width क्या रखूंगी और height क्या रखूंगी तो मैंने का height जो है इसकी मुझे रखनी है 40 dp और इसकी जो width रखनी है वो मैंने रखना है 60 dp ठीक है ये बात में आप modify कर सकते हो कोई असा hard and fast नहीं कि जो मैंने लिख दिया ये वैसे ही जा कर जा कर तक है ये लिखा है नेमेस पेज लिखा है ये ये लिखा है तो इसकी आई 1 minute अचा यहां तक मैंने solid और इसका ये size कर दो ये खतम करा इसके बाद अब मैं यहां पे आजओंगी जो में अच्टिविटी जो मैडिसन है ना जिसके उपर हमने अभी ये काम किया है अब ये जो मेरा बटन है ना इस बटन के उपर जो मेरा बैक्राउंड कलर और ये जो चीजे गिवन दीना इस बाले को मैंने यहां से हटा दिया ठीक है बैक्राउंड अब में यहां से हटा रही हूँ कि मुझे बटन के पीछे ये बैक्राउंड नहीं लगाना मुझे बटन के पीछे जो है वो क्या लिखना है मुझे एड़ रेट प्राइबल ओवल शेप देखना ठीक है यहां पे आरी होगी एक्जेमल ठीक है यहां पे आरी होगी एक्जेमल ठीक है ठीक है यह रख ओवल शेप यह देखो इस तरह आएगा ठीक है यह इस तरह जीए से आपका ओवल शेप आएगा हाँ बटन पी जो हाइड है उसको आप रैप कॉंटेंट कर दो ठीक है इस तरह का ओवल शेप चाहिए तो आप इस तरह भी अगर मैं रेक्टेंगल लेके कॉंटर बनाती हूं तो आपको डिखा देरी हूं कि आप कितनी तरीके से चीजों को कर सकते हूं ठीक है एक मैंने ओल शेप बना लिया है एक और मैं इसका रेक्टेंगल बना देती हूं दूसरी फाइल बना रही हूं ताकि आपको जो रखना आप रख सको ठीक है अच्छा इसके अंदर ऑप्शन बहुत सारी चीज़े हैं कि आप मुझे यहां पर क्या काम करना है इस्ट्रोक देना है सिर्फ कॉर्णर स्पेस की हाइलाइट करनी है ठीक है इसके अंदर मुझे क्रेडियन्स कलर देने है ठीक अब ग्रेडियन्स के अंदर होता है कि आपके पास स्टार्ट कलर कौन सा है रैड सपोस मैंने का स्टार्ट कलर यह है और एंड कलर होता है उसके बीच के वो शेड देता है ना तो मैंने यहां बैक कलर यह सेलेट किया है ठीक है और यह फिर सॉलेट कलर हम यहां से हटा ठीक है और अब आने के बाद हम यहां पे आएंगे तो अब यह स्टार्ट और एंड के हिसाब से जो कलर का शेड हो दाना हुई इस तरह लिए बास समझ गया है मैंने ग्रे कलर दिया है और एक तील कलर दिया है तो तील से लेके ग्रे तपका जो भी शेड बीच में बनता है न हुई इस सारे शेड बनाएं तो यह अब आपकी मर्दी है कि आपने इस देखो इस पे क्या देना और क्या नहीं देना यह वाला मैं कमेंट कर दे रही हूं ठी साइज इसका यह given है अच्छा इसी के साथ मैं यहां पर बता रही हूं कि मेरे पास जो है वो कॉर्णर्ट ठीक है कॉर्णर्ट के अदर मेरे पास होता है कि बॉटम लख कर एडियस मैंने क्या रखना है अब इधर मैं कोई यह साइज पर कमेंट कर रही हूं ठीक है सेलेट करकर कंट्रोल फॉरवर्ड स्लेश ठीक है बॉटम लाफ्ट हो गया बॉटम राइट हो गया ठीक है नॉर्मलि शन्पल लेटियस भी दे सकते हो कि सिंपल लेटियस दे दूँ तो मोँ आड तरह से हो जाएगा सह और डिफरट डिफरट तरह से देनी के लिए ना कि भई हर चकर से अलग देना है को भी मैं बताती हूँ क्या होता है बीपी होता है हाँ, अभी एक्वल दिया है मैं शेप का दरा तुम्हें बता देती हूँ कि इस से फर्ख क्या पड़ता अभी तो इस पे तुम्हें कोई फर्ख नी पढ़ रहा हुआ नदर आरा, ठीक है ना अब मैं यहां पे आरही हूँ, इसको ओवल से हटाके इसको कर रही हूँ, रैक्टेंगल, क्या किया है मैंने रैक्टेंगल किया, ठीक है, और अब आप इसकी उपर देखो, तो इसका जो डिजाइन यह वो कुछ इस तरह हो जाए सही है ना, मतलब इधर कॉर्णनर से आपके पास है, आप यह चीज़ आप बढ़ाते जाओगी तो इसकी यह चीज़ इस तरह राउंड आप होती जाए ठीक है, मैं एक ही फाइल के उपर मैंने आपको यहाँ पर बता दिये कि किस तरीके से आप जो है वो कर सते हो, जब मैं कॉर्णनर देती हूँ ना, तो मुझे इसका साइज देनी की दरुवत नहीं है ठीक है, अगर मैं साइज खोल देती हूँ, वह मसला नहीं है, आप साइज को ओपन भी कर लो, और ओपन करके, यहाँ शेफ चेंच किया है मैंने, ठीक है, इसका ध्यान रखना अगर मैं साइज खोल देती हूँ, तो वह उस साइज के हिसाब से करेगा, मतलब चेंच का साइज को करके, फिर उसके कॉर्णनर देती हूँ, ठीक है, तो यह आपकी अपनी मर्जी है, कि आपने इस पे साइज देना है, नहीं देना, इट्स अप्टोई, लेकिन मैं साइज नहीं देती हूँ, मैं यह कहती हूँ कि अगर आप कॉर्नर सी बता रहे हूं, जो बटन की ऊपर टेक्स लिखाया हूँ, उसी का राप कारने लो, और फिर फिर आप करें, सही है, यह कॉर्नर्स फाली मैंने आपको बता दिया, कि इसी तरीकी से इसके अंदर होता है, कि आप अगर मुझे चारो साइट से एक्वली रखना है तो मैं एक रेडियस लोगी लेकिन अगर मुझे चारो साइट से डिफरेंट रखना है let's suppose मैंने ये कहा कि मेरे पास बॉटम राइट से जो है गोई 20 डीपी है कितना है ये 20 डीपी है अब बॉटम राइट क्या होगा अपनी तरफ से बॉटम और उसका राइट चेक करो सही है ना हाँ उसकी तरफ अगर हम चेक करते हैं तो मेरे पास ये दे को ये इस तरीके से ट्राण हो बास समझ में आरही है अब ये मेरे पास टॉप लेफ्ट है अगर मुझे इधर से भी सेम ये ही शेफ देना है ठीक है क्या देना है मुझे सेम ये ही शेफ देना है मैं इसको यहां तुम्हें थोड़ा सा जूम करके दिखा रही हूं ताकि ये शेफ का चो है ना थोड़ा सा पदा चलेगी है सही है अब मुझे कुछ शेप अगर दूसरे तरह का कुछ बनाना है या कोई भी अगर मेरे पास इस तरह की चीज है तो मैं यहाँ पर अब क्या करूँगी गोगल शेप पर आ रही हूँ अब मैं कहरे हूँ टॉप से जो लेफ्ट है वो भी मेरे पास 20 है ठीक है अब लेट्स अगर आप देखोगे तो आपके बटन का शेप है न वो कुछ इस तरह का हो बहुत है बास में चमागी है अब यह किसी भी तरह का शेप हो उसको आप देने के लिए यह यूज़ कर सकते अगर मैं यहां से इसको यह करती हुँ न मेरे पास लाइन पनाना है मुझे रिंक बनाना है मुझे क्या बनाना है यह आप इस से बनाओ ने लाइन आजेगी कि यहां जो लाइन को यूज करते हुए आप जो लाइन करो के उसकी साब से वो शेफ बढ़ेगा अचा फिल हाल अभी जो मेरे पास है वो अब मुझे यह अगर मैं यह चारो देती हूं तो मैं डिफरेंट कर सकती हूं इन चारो को कमेट करके मैं यहां पे सिंपल यह पता रही हूं कि इन चारो को मैंने कमिन्त किया अब मुझे कॉर्नर के उपर सिंपल रेडियस देना है और रेडियस मैंने कहा 10db है कि मैं चॉ उन्हेंट ससाइट से हमारेपस क्या था 10 इसी तरह होता है, it's okay, it's fine, ठीक है, ठीक है, अब अगर आप बटन की हाइड यहां से कम भी कर देतों न, 30 dp, तो वो उसी के हिसाब से चलेगा, कि बटन की हाइड ऐसी है, तो इसका डिस्प्ले ऐसी कर, समझ गया, खैर यह वाला जादा बेटर है, यह यहां दर मैंने कर दिय कर दिया है, अब आप अपनी मर्दी से, शेप को जो आपको रखना है, आप इसे सलेक कर लो और हो कर लो, समझ गया, यह करो, फिर मैं आगी कर दियू कर दिया, कर लिया, अच्छा, यह चीज समझ में आगी है न, शेप की, यह मैंने कमेंट्स नहीं कर दिया है, इसलिए ही यह इसी के अंदर रहे है इसके नाम रख दिये थे, यह जो medicine data है, वो basically क्या है, मेरा यह list view है, इस पाली list view का नाम है, यह list view मेरे पास बजाहर मुझे यह नजर नहीं आती, ठीक है न, हाँ, तो यह मुझे list view हो जाया, यहां पे नजर नहीं आरी, मेरे पास यह अच्छा, यह relative layout है, आप यहां पे देख अब यह list view हो है, अगर मैं चाहूं कि मेरे पास जो linear layout बाखी का पूरा बचावा है न, उस पूरे के उपर जाए यह list view आ जाए तो, इदर भी मैं क्या कर सकती हूँ, एक, यानि मैं relative layout, linear layout के अगर अगर आड कर रही हूं तो वो एक की नीचे एक ही एड हो, ठीक है, अब यह पेस करूँगी, मैंने कट कर आगा, match parent, then match parent, जितना match parent है उतनी ही हिसाब से आप इसको कर दो, अब यह list view मैंने इसके अंदर यहाँ पे क्या कर दिया है, पेस्ट कर दिया है, ठीक है, अब यह थोड़ा सा लोड हो रहा है, wait, अब यहाँ तक मैंने पेस कर दिया है, यह लोड हो रहा है, ठीक है, अब मेरे पास आ रहा है, item 1 and then sub-item 1, ठीक है, यह मेरे पास इसका, अब मतलब बेसिकली आपका जो डिस्पले है, वो इस सरी के समें सेट कर दिया है, कि भई जो इसके नीचे का जितना भी एरिया है, वो पूरे इस list view को लेना है, ठीक है, लेकिन मैंने list view की height यही कर रहा है, कि जितनी इसकी अब क्या होगा, क्या होगा, क्या होगा, क्या होगा, क्या होगा, जादा होगा, तो यह जो scholar viewer है, यह automatically इसी के उप़ आएगा, सिर्फ लेस्प्र वीव में चल रहा होगा, उप़ आपकी screen का नहीं है, यह जितना वर आता रहेगा, यह आपकी हिसाब से एड़ेस्ट होगा, सही है, इतनी पास समझ माई, यहां तक कर लिया, ठीक है, अच्छा, लास हमने जो काम करा था, अच्छा, इस list view का जो हमारे पास नाम था, वो था medicine list, क्या नाम था, हमने क्या रखा था, medicine list, तो हमने उप़ एक list view बनाया, और इसका नाम रखा है medicine data, और मैंने का इधी medicine data किस medicine list रखी लिए उसके बराबर है फिर मैंने array adapter लिया है string ठीक है और इस array adapter को मैंने कहा है कि this मतबब इसी layout के उपर एक waterfall template है ठीक है ये है simple spinal drop down item का template है वो किसके बराबर है medicine array जो हमने उपर array बनाया हुआ है ठीक है इस array के बराबर है इसके बाद मैंने कह दिया है कि जो नी मेरा medicine data है यानि basically medicine जो list है आपकी layout की वो किसके उसके उसके उपर set adapter यानि उसके उपर हम data set कर रहे हैं इस array adapter के बराबर है इस array adapter के बराबर है ठीक है अब मैं इसको यहाँ पर चला के दिखा देती हूँ ठीक है जो हमारे पास पहले चल रही थी अब इसको हमने stop किया है और stop करके आप इसको rerun करें ताकि हमारे पास जितनी भी changes है वो सारी की सारी इसके उपर apply हो जाए मान फ़ी בא काम अभी हमने किया नहीं है ठीक है जब हम सरॉच फाला काम करींगे तो भी सठीक है... मैं भी से enough.. मैंने उप मान फाल सठीक हिर्ट कहरी है 2500 नल बरा बने मान प्रफीस जाम्टरल के एक हमने मान के लिस्ट कह पास अग कि भी सठीक है जी तो चला के दिखा रही है तो फ़र पर आख मैंने यहां पे क्लिक किया है ठीक है अब यह मेरे पास यहां पे आरे आपके पास आपके पास आपके पास आरे ठीक है यहां पे आप कुछ भी अगर लिखते हूं यह देखो साइट में स्कॉलर्ड विवर आगया ठीक है कि कीबोर्ड पुल है तो यह स्क्रीन का साइट थोड़ा चोटा हुआ तो यह आपके साइट में स्कॉलर्ड विवर उसने आपको डिस्प्लेई कर दीक है दिक हो कि सेट हो तो यह सेट तो हो गया है दो सेट होने के पाद हमें इसके क्लेखन के उपर भी काम करना है तो किसी क्लेच करें न तो हमें वो डाटावगोर्ड हूं कहले है की हमने इसकी उपर ना क्लेक किया रिच ठीक है तो कि environ इसके उपर हम यहाँ पर काम यह करेंगे medicine activity यह जो भी हमार पस medicine data है तो मैं यहाँ लगओंगी medicine data ठीक है? dot set on click ठीक है? यहाँ पर आपर बस आ रहा है set on click listener यह वाला ठीक है? और इसके अंदर हम यहाँ पर यगाएंगे new एक नट हमें एडाप्टर वाला लगाना है if you want click listener set on item item click listener new adapter new on item click listener यह आ रहा है? ठीक है? यह वाला step करेंगे यह वाला method putpun कर आएगा सही है? इसके बाद हमने यहाँ भी काम करना है यहाँ मैंने ले लिए string और आपको नी ने ले रहे हो तो मैंने यहाँ पर लिदिया Madison हमने नाम पिक करना है और नाम पिक करने के लिए मुझे क्या काम करना है मैंने यहाँ पिका कि कीशोब कीशोब है और विए सरस्सक्राइज कर करें जिक में उप्सक्राइजन पिक कगका One X ठीक है और नीचे हम यहाँ पर अपना एक टोस नोर्टिफिकेशन में आ लेंगे .make-tax ठीक है make-tax.this करा हमने जो हमारे बस current है उसको हमने यहाँ पर this करा कॉमा लगाया this भी लगा सकते हो अपनी activity का नाम भी लिख सकते हो medicine activity.this भी गड़ सकते हो ठीक है अच्छा यहाँ दिस्पेंडी के बास हमारे का जो भी हमारा मन्तब हमें डिस्प्ले कराना है वो ठीक है और इसके बाद हमारे पास होता है कि तोस की हमारे पास length क्या है ठीक है length short मैंने रखी और इसके आगे dot show का method लगाया अच्छा यहाँ पे मेरे पास क्या चीज मौजूद है यह कि मेंचे यहाँ पे display क्या कराना है ठीक है तो मैंने यहाँ पे लिखा medicine name colon space और इसके साथ यहाँ पे plus करा और plus करने के बाद मेरे पास आएगा medicine name अच्छा अगर disc पे दे रहा है तो कोई मस्वा नहीं है यहाँ पे इस disc की जुना पे हमारे का second medicine अथी P dot ठीक है ठीक है directly भी आ जाता है क्या थी कभी कभी आ जाता है कभी आ जाता है इसको इस तरीक सामने लिए इसको लाँ सेफ करा मैंने सेफ करने के बाद मैं अगीन application अपनी run कर रही हूँ then run करने के बाद मैं आपको दिखा दी हूँ कि यह हमें टोस notification देता है यह नहीं ठीक है अच्छा हम यहाँ पे फेल इसको चला लेते है login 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 successfully message आया है मेरे पास आगया है वह मेरे पास यहां पे लिखावा आता है ठीक है इस पे भी मैं क्लिक कर दी हूँ यह लिखावा आता है मतलब ताक कि आप आप पिक करने नाम पिक करने के बाद नाम को पिक कर और इस प्रिक कर जा सकती है आप इस्क्रिप्शन पे आप फोकस कर सक्रिविटी इसकी पर्डिक लिस्त की आए कि अगर आपने यह शॉप करनी मैं किसी एक पे नाम पे गई और मैं पडिकुलर उसके जटे डिस्क्राइब करूगी कि मुझे यह कितनी चाहिए और कितना चाहिए पास मिल्च में आई हाँ मतलब फिल और डेटा आप फिल करोगी तें फिर आप उसके बाद आगे की तरफ भूप करोगे यह बहुत क्या चाहिए और क्या है जो फर्दर को आउन यह बाद इसकी समझ में आगई